दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ हैदराबाद के स्पेशल potato curry और पूरी की रेसिपी। तो सबसे पहले हम यहाँ पूरी के लिए यहाँ पे हाफ़ आटा, हाफ़ मैदा लिए हैं और दही। ये आप चाहें तो इसमें पूरा मैदा भी लेके बना सकते हैं। मैंने यहाँ तीन टीस्पून दही लिया है और नमक स्वाद अनुसार। अब हम इसे एक हमें एकदम अच्छे से मिक्स करना है, है पूरी तरीके से इसे एकदम गूँथना है हमें ताकि दही पूरे पानी में चल जाए और एकदम हल्का हल्का पानी लेके एकदम स्मूथ आटा गूँथना है। ये जब मैं हैदराबाद आई थी ना तो मुझे यहाँ का सबसे अच्छा ब्रेकफास्ट लगा था और ये मैं जहाँ सप्ताह में दो दिन तो मैं बाहर जाके खा ही लेती थी। तो मैंने सोचा क्यों ना एक बार घर में ट्राई किया जाए। तो अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा तेल लगा के इसे एकदम स्मूथ करेंगे आटे को ताकि एकदम स्मूथ गुथा जाए। और अब हम इसे ढक के रख देते हैं, तब तक हम करी की प्रिपरेशन करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे पेन लिए हैं और तेल गरम करेंगे। यहाँ मैंने चार बॉयल आलू लिया है, ये देख सकते हैं आप। और अब हम इसे एकदम फोड़ लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा हमें मेस नहीं करना है, एकदम फोड़ लेना है हमें, आप देख सकते हैं। और अब हम मेरी तेल गर्म हो चुकी है, तो अब हम यहाँ ऐड करेंगे जीरा, थोड़ा सा राई, और अब इसमें जाएगा तीन से चार हरी मिर्ची और कुछ अदरक के टुकड़े। और यहाँ पे कड़ी पत्ता दस से पंद्रह मैंने लिया है और थोड़ा सा उड़द की दाल दो टीस्पून के करीब और दो टीस्पून के करीब चना की दाल। अब हम इसे हल्का रेड होने तक भूनेंगे, जब तक ये इसका हल्का कलर ब्राउनिश पे ना आ जाए। आप देख सकते हैं इसका कलर चेंज हो गया। तो अब यहाँ पे मैंने एक दो मीडियम साइज़ के प्याज को लंबा लंबा सब्जी के आकार के कट किया था। अब हम इसे ऐड करने के बाद इसे एकदम हल्का भूनना है हमें, एकदम ज़्यादा से ज़्यादा आप तीस सेकंड इसे भूंजिए। इसका कलर एकदम हल्का चेंज हो जाए प्याज का, बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए। देख सकते हैं अब चेंज हो गया। तो अब यहाँ जाएगा एक टीस्पून के करीब हल्दी और एक टीस्पून के करीब नमक। और अब ये भुन चुका है, तो हल्का हल्का भुना चुका है। तो आलू जो मैंने फोड़ के रखा था वो मैश करके अब हम यहाँ पे ऐड कर दिए और इसे भी हम तीस सेकंड तक भून लेंगे। यहाँ पे आ, ये देख सकते हैं ये भुन चुकी है। तो अब हम यहाँ पे पानी लिए हैं, यहाँ पे दो टीस्पून के करीब हम यहाँ बेसन को आ, ऐड करेंगे और इसे एकदम हम घोल लेंगे अच्छे से आ, ताकि अच्छे से घुल जाए पूरी तरीके से। और अब हम इस आ, करी में इस बेसन को, को के घोल को ऐड कर दिए और अब हम इसे लगाते रहेंगे, चलाते रहेंगे और गैस का आँच हम लो रखेंगे। और अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, आप चाहे जितना चाहे ग्रेवी ग्रेवी रख सकते हैं अपने अनुसार। तो अब हम इसमें पानी ऐड करने के बाद इसे हम फिर से चला लेंगे और इसे हम ज़्यादा से ज़्यादा पाँच मिनट ढक के पकाएंगे, पाँच से दस मिनट ये स्लो आंच में, ताकि जो बेसन है वो अच्छे से पक जाए। और अब हम इसे चला लेते हैं। ये देख सकते हैं कितना टेस्टी करी बन गया है। तो अब इसमें जाएगा थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता और ये मेरी अब potato curry तैयार हो चुकी है। तो अब हम यहाँ तेल गरम करेंगे ताकि हम पूरियाँ तल सकें।
आप इसके साथ नारियल की चटनी भी बनाए ना तो और भी टेस्टी बनेगा। तो आप देख सकते हैं मेरी आटा जो है मैंने जो साइड करके रखा था, फिर से अब हम इसे तेल लगा के मिला लिए और इसकी हम बड़ी बड़ी लोइयाँ लगाएंगे। छोटे, आप जब भी हैदराबाद में कहीं पे भी जाएंगे ना तो आपको बड़ी बड़ी पूरियाँ मिलेगी, आ, जो फूली फूली, जो काफ़ी टेस्टी लगती है। तो इसका हम थोड़ा थोड़ा तेल लेके लोहिया में लगाएंगे और इसे एकदम हम पतला बेलेंगे, एकदम पतला होना चाहिए, जैसे भटूरा बेलते हैं ना वैसे ही। आपको दिख रहा होगा एकदम पतला मैंने बेला है और मेरी तेल भी गर्म हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसे तल लेते हैं। और ये बारिश का मौसम है, इस समय पूरी और सब्जी और इसके साथ नारियल की चटनी खाने का अपना ही मज़ा। तो आप देख सकते हैं भटूरा के जैसा कैसे ये पूरियाँ तल चुकी है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे potato curry और नारियल की चटनी के साथ सर्व कर लेते हैं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक एंड Subscribe कर दीजिएगा। और हाँ, thank you. और हाँ, बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा ताकि मैं आपके सामने और अच्छी रेसिपी लेके आऊँ। Thank you.